Welcome to Magnet Brains. मैं हूं खुशी भटनागर और आज का हमारा टॉपिक है Poonam's day out. Poonam's day out में हम पूनम की एक स्टोरी पढ़ेंगे और उसने उस स्टोरी में क्या-क्या एक्टिविटीज़ की और उनसे क्या-क्या सीखा, ये हम पूनम की स्टोरी में पढ़ेंगे। और उस दिन, एक दिन वो जो छुट्टी का बिताती है, उस छुट्टी वाले दिन उसने क्या-क्या एक्टिविटीज़ की और उनसे क्या-क्या लर्न किया, ये हम इस चैप्टर में सीखने वाले हैं। अब इंट्रोडक्शन ऑफ द चैप्टर में मैं आपको बताती हूँ कि पूनम का एक दिन है जो वो छुट्टी मांगती है और उस छुट्टी में उसे काफ़ी सारी एक्टिविटीज़ करने को मिलती हैं और वो एक्टिविटीज़ से वो कुछ ना कुछ चीज़ें लर्न करती है। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। पूनम कहती है, माँ please let me go to school today, I have been at home for the past two days. Poonam क्या कह रही है कि माँ please let me go to school, मुझे स्कूल जाने दो। I have been at home, मैं घर पे past two days, past two days, past मतलब पुराने, पिछले दो दिन से मैं घर पर ही हूँ, तो प्लीज़ मुझे स्कूल जाने दो। I am getting bored, bored मतलब मैं बोर हो रही हूँ, मुझे कहाँ जाना है, स्कूल जाना है। कौन बोल रही है? पूनम बोल रही है। But you still have fever, go outside and lie down on the cot. Cot यानी पलंग, कॉट यानी पलंग। तो उसकी मम्मा कह रही हैं कि आपको अभी भी फीवर है, फीवर यानी बुखार, आपको अभी भी बुखार है, तो बाहर जाओ गार्डन में और कॉट, कॉट यानी पलंग पड़ा हुआ है, उस पे जाके आप आराम कर लो, ये उसकी मम्मा कहती है। Poonam fell asleep on the cot and suddenly something fell on her face. फिर क्या होता है, पूनम जाती है और उस कॉट, कॉट यानी पलंग पे जाके लेट जाती है और सोने लगती है। तभी उसके फेस पे यानी मुंह पे कुछ गिर जाता है, कुछ गिर जाता है। Then Poonam woke up, woke up यानी उठ जाती है। At once and touch the cheek, cheek यानी गाल, चीक यानी गाल, वो अपने गाल को टच करती है यानी छूती है। क्यों? क्योंकि उसके फेस पे कुछ गिर जाता है। Oh no, whose mischief is this? Mischief यानी हरकत, किसने किया ये हरकत, कौन सी हरकत जो उसके फेस पे कुछ गिरा था, ये किसने किया? Is it the crows और the pigeons? Crow यानी कौवा, पीजन यानी कबूतर, क्रो यानी कौवा, पीजन यानी कबूतर। तो वो ये पूछती है किसने किया, क्रो ने किया या पीजन ने किया? क्रो ने किया या पीजन ने किया? क्या जो उसके फेस पे कुछ गिरा था वो क्रो ने किया या पीजन ने किया? It seems it's the crow, ऐसा लगता है, सीम्स यानी ऐसा लगता है कि लग, ये क्रो ने किया है। किसने किया है? क्रो यानी कौवे ने किया है। Okay, फिर क्या होता है कि वो ऊपर देखती है। ऊपर किसकी तरफ? ट्री की तरफ देखती है। ऊपर देखती है किसकी तरफ? ट्री, ट्री की तरफ देखती है। पूनम लुक्ड अप यानी ऊपर देखती है। She saw many animals on the tree. वो क्या करती है? ट्री पे काफी सारे एनिमल्स देखती है। Which animal can you spot on the tree in the picture? आप कौन से कौन से एनिमल स्पॉट कर सकते हो ट्री पे? कौन से कौन से एनिमल स्पॉट कर सकते हो ट्री पे? चलिए देखते हैं। अब यहाँ पे आपको भी काफी सारे एनिमल्स दिख रहे हैं, जैसे कि ये कौन सा एनिमल है? ये है मंकी। कौन सा एनिमल है? मंकी। ये कौन सा बर्ड है? ये है पीजन। पीजन यानी कबूतर। ये है स्क्विरल। स्क्विरल यानी गिलहरी। यहाँ पे देखो छोटी-छोटी कुछ आंट्स भी चल रही हैं। और ये है हमारी बटरफ्लाई। क्या है? बटरफ्लाई, तितली। This is मैना। This is मैना। एंड this is crow, जिसकी हम बात कर रहे थे। ये क्या है? क्रो। क्रो यानी कौवा। एंड दिस इज कोयल। कोयल। तो इतने सारे एनिमल्स किसको दिखे? पूनम को दिखे। जब उसने ऊपर देखा ट्री की तरफ, पेड़ की तरफ, तो उसको ढेर सारे एनिमल्स दिखे वहां पे। फिर क्या हुआ, जब उसने ढेर सारे एनिमल्स देखे तो उसने बोला, Poonam picked up a leaf from the ground. क्यों उसने लीफ उठाई? लीफ यानी पत्ती, ग्राउंड यानी जमीन से उसने एक पत्ती उठाई। पत्ती उठा के उसने क्या किया? Wiped her cheek with it. Wiped यानी पोंछना, वाइप्ड यानी पोंछना। तो उसने वाइप की अपने चीक्स को उस लीफ से यानी पत्ती से। But the cheek was still sticky. Sticky मतलब चिपचिपे, स्टिकी मतलब चिपचिपे। तो उसे फिर भी अपने चीक्स यानी गाल चिपचिपे लग रहे थे लीफ से पोंछने के बाद भी। She thought let me go and wash my face. मुझे जाना चाहिए और अपना फेस को वॉश कर लेना चाहिए। वॉश मतलब धो लेना चाहिए। तो वो गई near by the pond. Pond यानी एक ऐसा एरिया जहाँ पे पानी भरा हो। पॉन्ड यानी एक ऐसा एरिया जहाँ पे पानी भरा हो। तो वो वहां गई और उसने उस पानी से अपना मुंह वॉश कर लिया। फिर क्या हुआ? फिर पूनम ने, which animal did Poonam see at the pond? Pond के पास उसने फिर कुछ एनिमल्स देखे। पॉन्ड यानी वही एरिया जहाँ पे पानी भरा था और वो अपना फेस वॉश करने गई थी। तो उसने कुछ और एनिमल्स वहां पे देखे। Look at the picture and write their names. आपको क्या करना है? आपको ये पिक्चर को देखना है और जो जो एनिमल्स यहाँ दिख रहे हैं उनके नाम लिखने हैं। जो जो एनिमल्स यहाँ दिख रहे हैं उनके नाम आपको लिखने हैं। जैसे कि ये कौन सा एनिमल है? This is goat. Goat यानी बकरी। This is goat.
और ये कौन सा एनिमल है? ये है टर्टल, कछुआ, जो सबसे स्लो स्लो चलता है but always win the race, race हमेशा जीत जाता है। This is buffalo, buffalo and this is बगुला, this is बगुला। एंड ये कौन सा एनिमल है? ये है फ्रॉग, फ्रॉग यानी मेंढक। ये कौन सा एनिमल है? फ्रॉग है। तो ये एनिमल्स हमको कहाँ दिखे पूनम को? पॉन्ड के पास दिखे और आपने भी उन्हें स्पॉट कर लिया। स्पॉट यानी आपने भी सारे एनिमल्स को पहचान लिया। Then can you act like the animal seen at the pond? What is the meaning of act? Act मतलब क्या आप उन एनिमल्स की तरह कर सकते हो जो एनिमल्स आपने अभी पॉन्ड में देखे हैं? कौन से कौन से देखे थे? गॉट, बफेलो, फ्रॉग। तो ये कुछ एनिमल्स आपने पॉन्ड के पास देखे थे। तो क्या आप उन एनिमल्स की तरह एक्ट कर सकते हो, यानी उनकी तरह आप हरकतें कर सकते हो? या फिर which animals make what kind of sounds and movements. Sounds यानी आवाजें, मूवमेंट्स यानी हरकतें। तो आप उन एनिमल्स की तरह आवाजें निकाल सकते हो। जैसे गॉड कैसे आवाज करती है, मैं, ऐसे आप कर सकते हो। यानी फ्रॉग कैसे आवाज करता है, क्रॉक क्रॉक, ऐसे आप कर सकते हो। तो these are the sounds of animals. क्या आप उनकी आवाजें निकाल सकते हो? Try to make similar sounds. आपको भी अपने घर बैठ के सारे ही साउंड्स निकाल के देखने हैं जिन जिन की आप आवाजें यानी साउंड्स निकाल सकते हो। Then different animals move in different ways to go from one place to another. एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए, एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए एनिमल्स अलग-अलग तरीके से चलते हैं। जैसे कि सम वॉक, सम एनिमल्स, कुछ जानवर वॉक करते हैं। वॉक यानी चलते हैं, कुछ जानवर वॉक करते हैं यानी चलते हैं। जैसे कौन से? Dog, cat, cow, tiger, elephant. ये सारे कौन से जानवर हैं जो सिर्फ चलते हैं। एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए क्या करते हैं? चल के जाते हैं। सम क्रॉल, क्रॉल यानी रेंगना, क्रॉल यानी रेंगना। तो कुछ एनिमल्स ऐसे भी हैं जो एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए क्या करते हैं? क्रॉल करते हैं। जैसे कि स्नेक, स्नेक यानी सांप जो क्रॉल करके चलता है। और कौन से क्रॉल करते हैं? जैसे कि स्नेल, स्नेल जो बारिश के बाद निकल आते हैं वो भी क्रॉल करते हैं एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए। और होते हैं अर्थवॉर्म्स, अर्थवॉर्म्स भी बारिश के बाद आपके घर में कभी-कभी दिखेंगे, जो एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए क्रॉल करके जाते हैं यानी रेंग के जाते हैं।
Some animals fly. कुछ एनिमल्स फ्लाई भी करते हैं, जैसे बर्ड्स, सारी ही बर्ड्स फ्लाई कर सकती हैं। क्रो, पिजन, कोयल, पैरट, सारी ही बर्ड्स क्या करती हैं? फ्लाई करती हैं। जब उनको एक जगह से दूसरी जगह जाना होता है तो क्या करती हैं? फ्लाई करती हैं, यानी उड़ के जाती हैं। And some animals swim. What is the meaning of swim? Swim यानी तैरना, तैर के जाती हैं। कुछ बर्ड्स, कुछ एनिमल्स तैर के भी जाते हैं, जैसे कि फिश। फिश क्या करती है? स्विम करती है, यानी कि तैरती है। Crocodiles, crocodiles also swim in the water to go from one place to another, एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए। तो हमने ये सीखा कि कुछ एनिमल्स वॉक करते हैं, कुछ क्रॉल करते हैं, कुछ फ्लाई करते हैं एंड कुछ स्विम करते हैं। तो एनिमल्स चार चीजों से वॉक, क्रॉल, स्विम और फ्लाई करते हैं एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए। For this some animals use their feet. Feet यानी पैर। कुछ एनिमल्स अब जो वॉक करते हैं वो कैसे जाएंगे एक जगह से दूसरी जगह? वॉक करने के लिए क्या यूज करते हो आप लोग भी? फीट यूज करते हो, राइट? वैसे ही एनिमल्स भी कुछ जो वॉक करते हैं वो क्या यूज करते हैं? अपनी feet. And some use their wings. Wings, अब जो बर्ड्स उड़ती हैं वो किसकी हेल्प से उड़ती हैं? विंग्स की हेल्प से, यानी कि पंख। किसकी हेल्प से? पंख की हेल्प से बर्ड्स उड़ पाती हैं। And some animals even take the help of their tail. Tail, अब पूंछ की हेल्प से भला कौन सा एनिमल एक जगह से दूसरी जगह जा सकता है? तो फिश, फिश एक ऐसी एनिमल है जो टेल की से हेल्प से एक जगह से दूसरी जगह स्विम कर पाती है, यानी तैर पाती है। तो कितनी चीजों से हमारे एनिमल्स मूव कर पाते हैं, यानी एक जगह से दूसरी जगह जा पाते हैं? Feet, wings and tail. Feet, wings and tail, इनकी हेल्प से animals move from one place to another. Okay, then you must have seen many animals to write each which of them. आपको बताना है अब कौन सा एनिमल फ्लाई कर सकता है। ये आपकी एक्टिविटी है, ये आपको मेरे साथ साथ करनी है, ठीक है? आइए करते हैं। तो आपको पहला क्वेश्चन बताना है कि कौन सा एनिमल फ्लाई कर सकता है। अभी तो हमने सीखा ना कि एनिमल्स फ्लाई करके भी from one place to another जा सकते हैं। तो कौन से वो एनिमल्स हैं जो फ्लाई कर सकते हैं? तो हम बोल सकते हैं कि पैरट, पैरट एक ऐसा एनिमल है जो फ्लाई कर सकता है। ओके, then crow, crow भी एक ऐसा एनिमल है जो फ्लाई कर सकता है। ओके, तो पैरट एंड क्रो एक ऐसे एनिमल्स हैं जो फ्लाई कर सकते हैं। क्रॉल, क्रॉल कौन कर सकता है? अभी हमने बात की थी कि स्नेक, स्नेक ऐसा एनिमल है जो क्रॉल कर सकता है, यानी रेंग सकता है। क्या कर सकता है? क्रॉल कर सकता है। तो कौन सा एनिमल है? स्नेक। और स्नेल्स, स्नेल्स भी हैं भैया जो क्रॉल कर सकते हैं, जो क्रॉल कर सकते हैं। तो दो एनिमल्स हमने क्रॉल वाले भी लिख लिए, यानी रेंगने वाले। कौन से कौन से? Snake and snail. Then कौन से एनिमल है जो वॉक कर सकते हैं? तो बहुत सारे। कौन से? डॉग, डॉग भी हमारा वॉक करता है, करता है कि नहीं करता है? Then tiger also walk, एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए क्या करता है टाइगर? वॉक करता है ना। तो टाइगर, डॉग, ये सारे कौन से एनिमल्स हैं जो वॉक करके जाते हैं? आपको भी साथ साथ करते जाना है, ठीक है। हॉप, अब हॉप का तो हमने नहीं पढ़ा था। हॉप का क्या मतलब होता है? जंप का क्या मतलब होता है? जंप। तो ऐसे कौन से एनिमल्स हैं जो जंप करते हैं, यानी कि एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए कूद के जाते हैं, कूद के जाते हैं, यानी जंप करके जाते हैं। तो फ्रॉग, फ्रॉग कैसे जाता है? जंप करके जाता है एक जगह से दूसरी जगह। कैसे जाता है? जंप करके जाता है। एंड अब ऐसे कौन से एनिमल्स हैं जिनके पास विंग्स होते हैं? विंग्स यानी पंख। अभी हमने पढ़ा था कि कौन सा एनिमल्स जिनके पास विंग्स होते हैं, सारी ही बर्ड्स के पास विंग्स होते हैं। जैसे कि क्रो, क्रो के पास विंग्स होते हैं कि नहीं होते हैं? नहीं तो वो उड़ता कैसे? अगर क्रो के पास विंग्स ही नहीं होते तो उड़ता कैसे? तो क्रो के पास विंग्स होते हैं। Then parrot के पास भी विंग्स होते हैं, होते हैं कि नहीं होते हैं? पैरेट के पास भी विंग्स होते हैं। तो क्रो के पास एंड पैरेट के पास, दोनों के पास विंग्स होते हैं। आप कोई और नाम भी लिख सकते हो जो आपको पता है कि किसके पास विंग्स होते हैं। पिजन के पास, और भी बहुत सारे एनिमल्स हैं जिनके पास विंग्स होते हैं। Then have feet, feet यानी पैर। तो पैर किसके एनिमल्स के पास होते हैं? जितने सारे एनिमल्स चल के यानी वॉक करके एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, उन सभी के पास पैर यानी फीट होती हैं। जैसे कि काऊ, काऊ के पास होती है कि नहीं होती फीट? एंड एलिफेंट, एलिफेंट के पास भी फीट होती है क्योंकि वो भी वॉक करके जाता है एक जगह से दूसरी जगह, वो भी क्या करके जाता है? वॉक करके जाता है।
Then have a tail. Tail यानी पूंछ। पूंछ किन के पास होती है? पूंछ वाले भी बहुत सारे एनिमल्स होते हैं जिनके पास पूंछ होती है। कैट, कैट के पास पूंछ होती है कि नहीं होती है? Then tiger, lion, lion के पास भी पूंछ होती है। डॉग, डॉग के पास भी पूंछ होती है। तो और भी बहुत सारे एनिमल्स हैं जिनके पास पूंछ होती है। आप अपने हिसाब से भी और एनिमल्स इसमें लिख सकते हो। तो यहाँ पे हमने सारे कौन से कौन से एनिमल्स डिस्कस करे, जो फ्लाई कर सकते हैं यानी जो उड़ सकते हैं, जो क्रॉल कर सकते हैं यानी कि रेंग सकते हैं, जो वॉक कर सकते हैं यानी कि चल सकते हैं, जो हॉप कर सकते हैं यानी कि कूद सकते हैं, जिनके पास विंग्स यानी कि पंख होते हैं, जिनके पास फीट यानी कि पैर होते हैं और जिनके पास टेल यानी कि पूंछ होती है। तो ये सारे एनिमल्स हमने यहाँ पे डिस्कस किए। आपको भी अपने साथ, मेरे साथ साथ Exercise करते जाना है। फिर क्या बोल रहे हैं वो, animals live in different places. तो एनिमल्स सब अलग अलग जगह रहते हैं ना। अब डॉग आपको अपनी कॉलोनीज में दिखेगा, पर क्या वहीं टाइगर दिखेगा आपको अपनी कॉलोनीज में? बिल्कुल नहीं। तो सारे एनिमल्स की अपनी अपनी जगह होती है। बर्ड्स नेस्ट बना के रहती हैं, पेड़ पे रहती हैं। क्या डॉग भी पेड़ पे जाके रहता है? नहीं। तो every animals have different places, different different जगह होती है उनके पास, अलग अलग जगह। डिफरेंट मीन्स अलग, तो अलग अलग जगह होती है सारे एनिमल्स के पास रहने के लिए। कुछ एनिमल्स यानी some animals live in the trees. अभी हमने बताया कि कुछ एनिमल्स ट्रीज पे भी रहते हैं यानी पेड़ पे भी रहते हैं, जैसे कि monkey and more birds. Birds भी कहाँ रहती हैं? ट्रीज पे रहती हैं। मंकी भी ट्री पे रहता है। And some live in water, कुछ वाटर में भी रहते हैं जिन्हें हम कहते हैं वाटर एनिमल्स। क्या कहते हैं? Water animals. ये एनिमल्स कहाँ रहते हैं? ये रहते हैं वाटर में, इसलिए हम इनको कहते हैं वाटर एनिमल्स, जो कहाँ रहते हैं? पानी में रहते हैं। ठीक है, जैसे फिश, क्रोकोडाइल्स, ये सब कहाँ रहते हैं? पानी में रहते हैं। तो कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं जो लैंड पे रहते हैं, कुछ होते हैं जो वाटर में रहते हैं, और कुछ एनिमल्स ऐसे भी होते हैं जो पानी और लैंड दोनों पे रह सकते हैं। जैसे, जैसे कि फ्रॉग, फ्रॉग दोनों जगह रह सकता है, पानी में भी और ग्राउंड पे भी। तो ऐसे भी एनिमल्स होते हैं जो दोनों जगह रह सकते हैं, पानी पे भी और ग्राउंड में भी। ठीक है, some live on the land. अभी हमने बात करी कि कुछ एनिमल्स कहाँ रहते हैं? लैंड पे रहते हैं।
वहीं some live under the ground. अब ये कौन से एनिमल्स होते हैं जो ग्राउंड के भी नीचे रहते हैं? कुछ एनिमल्स ऐसे भी होते हैं जो ग्राउंड के भी नीचे, यानी ज़मीन, ग्राउंड यानी ज़मीन, उसके भी नीचे रहते हैं। तो ऐसे कौन से एनिमल्स होते हैं? तो वो, वो एनिमल्स होते हैं जैसे कि रैट। रैट यानी चूहा। चूहा अपना घर कहाँ बनाता है? घर यानी बिल, वो अपना बिल बनाता है ना, कहाँ बनाता है? ग्राउंड के नीचे, ग्राउंड के नीचे। तो रैट एक ऐसा एनिमल है जो अंडर द ग्राउंड रहता है। स्नेक्स भी, कुछ स्नेक्स भी ऐसे होते हैं जो अंडर द ग्राउंड रहते हैं। कहाँ रहते हैं? अंडर द ग्राउंड, यानी जमीन के भी नीचे वो अपना घर बनाते हैं रहने के लिए। And some fly in the sky, और कुछ कहाँ उड़ते रहते हैं? स्काई में। फ्लाई मीन्स उड़ना, स्काई मतलब आसमान में उड़ते रहते हैं। कहाँ उड़ते रहते हैं? आसमान में। तो वो कौन सी बर्ड्स होती हैं जो कहाँ उड़ती रहती हैं? आसमान में उड़ती रहती हैं। तो हमें ये पता चला कि कुछ एनिमल्स लैंड पे रहते हैं, कुछ अंडर द ग्राउंड रहते हैं, और कुछ हवा में भी रहते हैं, और कुछ पानी में भी रहते हैं। तो हमें ये पता चला कि डिफरेंट एनिमल्स यानी अलग-अलग एनिमल्स डिफरेंट प्लेसेस पे रहते हैं, यानी अलग-अलग जगह पे रहते हैं। And some live even there, even our houses. अब कुछ ऐसे भी हैं जो हमारे घर में भी रहते हैं। कहाँ रहते हैं? हमारे घर में। अब ऐसे कौन से एनिमल्स हैं जो हमारे घर में भी रहते हैं? तो कुछ लोग जैसे कि डॉग, तो कुछ लोग डॉग को अपना पेट बना लेते हैं। आप में से भी किन्हीं लोगों के पास घर में डॉग होगा जो आपके घर में आपके साथ रहता होगा, तो उसे आप क्या कहते हो? Pet animal. क्या कहते हो? Pet animal. जो एनिमल आपके घर में आपके साथ रहता है, आप उसको खुद रखते हो अपने घर में, जैसे डॉग, कैट, कुछ बर्ड्स भी, रैबिट। तो ये सारे एनिमल्स जिन्हें हम पेट एनिमल की तरह अपने घर में रखते हैं, अपनी मर्जी से हम लेकर आते हैं उन्हें घर में। बट कुछ एनिमल्स ऐसे भी होते हैं जो हमारी मर्जी से घर में नहीं आते हैं, पर वो आपके घर में ही रहते हैं। कौन से? जैसे कि छिपकली। छिपकली ऐसी एनिमल है जो आपके घर में रहती है, पर क्या आप उसको पकड़ के घर में लेके आते हो? नहीं, वो आपके घर में खुद ब खुद आ जाती है। कभी कभार रैट्स, रैट्स भी आपके घर में खुद ब खुद आ जाते हैं। कॉकरोचेस, एंट्स, ये सारे वो एनिमल्स हैं जिन्हें आप लाते तो नहीं हो, पर आपके घर में खुद आ जाते हैं। तो वो एनिमल्स, दो तरह के एनिमल्स हमारे घर में रह सकते हैं। पहले पेट एनिमल्स जो आप खुद लाते हो, पेट एनिमल्स जो आप खुद लाते हो, और दूसरे एनिमल्स जो कि आपकी मर्जी के बगैर आपके घर में घुस जाते हैं, आपकी मर्जी के बगैर आपके घर में घुस जाते हैं, जैसे कि रैट, और अलग इंसेक्ट्स, सारे ही इंसेक्ट्स यानी कीड़े, इंसेक्ट्स यानी कीड़े जो आपकी बिना मर्जी के आपके घर में घुस जाते हैं। ठीक है, तो ये सारे कौन से कौन से एनिमल्स हमने यहाँ पढ़े और उनकी जगह बड़ी डिफरेंट डिफरेंट, जो वो डिफरेंट डिफरेंट जगहों पे रहते हैं और different different animals different different जगहों पे रहते हैं और उनकी जगह भी हमको पता चली, land, sky, under the ground, trees, water और इन your houses. ये हमने इससे सीखा। ठीक है, अब आपको लुक एट the picture, ये वाली पिक्चर आपको देखनी है अपनी बुक्स में। ये वाली पिक्चर आप अपनी बुक्स में देखिए। Look at the picture given below and colour the animals do not, colour the animals do not, यानी वो नहीं लिव इन your house. जो एनिमल्स आपके घर में, आपके घर में जो एनिमल्स नहीं रहते, जो एनिमल्स आपके घर में नहीं रहते, उन एनिमल्स को ही सिर्फ आपको कलरिंग करनी है। कलरिंग your favourite ना, तो करनी पर है, पर किन्हीं एनिमल्स को करनी है जो आपके घर में नहीं रह सकते, उन्हीं को आपको कलरिंग करनी है। जैसे ये कौन सा एनिमल है? This is horse, घोड़ा, this is horse. तो ये, ये आपके घर में रहता है नहीं, तो इसको आपको कलर नहीं करना है, इसको आपको कलर नहीं करना है। ये है डॉग, तो डॉग तो आपके घर में रहता है, तो इसको आप कलर कर सकते हो, इसको आप कलर कर सकते हो। Then this is hen, hen आपके घर में रहती है नहीं, तो हेन को भी कलर आपको नहीं करना है, हेन को भी कलर आपको नहीं करना है। This is cat, cat आपके घर में रहती है, बिल्कुल रहती है, तो इसे भी आप कलर कर सकते हो। बर्ड्स, बर्ड्स क्या करती हैं, हमने अभी पढ़ा था, वो तो स्काई में रहती हैं क्योंकि उनके पास विंग्स होती हैं, वो फ्लाई कर सकती हैं, उड़ सकती हैं, तो ये भी आपके घर में नहीं रहती हैं, तो इन्हें भी आपको कलर नहीं करना है, कलर नहीं करना है। ठीक है। Then this is maybe cockroach, this is a cockroach, तो इसको आपको कलर करना है क्योंकि कॉकरोच ऐसे एनिमल्स होते हैं जो आपके बिना मर्जी के घर में घुस जाते हैं, तो इसे भी आपको कलर करना है। एंड ये क्या है? This is lizard, यानी छिपकली, लिजार्ड है, छिपकली है, तो ये भी आपके घर में बिना मर्जी से घुस जाती है, तो इसे भी आप कलर कर सकते हो। ये क्या है? रैट। रैट आपके घर में रहता है? हाँ रहता है, बिना मर्जी के रहता है। ठीक है। This is elephant, this is elephant, ये आपके घर में रह सकता है? नहीं, आपके घर में ये नहीं रह सकता है। ठीक है। ये है डक, डक कहाँ रहती है? तो पानी में रहती है, आपके घर में नहीं रहती है। This is fish, fish आपके घर में रहती है? नहीं, फिश भी पानी में रहती है, तो ये आपके घर में नहीं रहती है। This is also some insect, तो ये भी आपके घर में आ सकते हैं आपकी बिना मर्जी के, तो ये आपके घर में रहते हैं। तो यहाँ पे हमने सारे ही एनिमल्स डिस्कस कर लिए कि जो आपके घर में रहते हैं और जो नहीं रहते। तो आपको कलर किनको करना है, जो आपके घर में नहीं रहते हैं, जो आपके घर में नहीं रहते, like horse, elephant and birds, duck, fish, इन सबको आपको हैन आपको कलर करना है। ओके, तो आप अपने फेवरेट कलर से इन्हें कलर्स कर सकते हो। Okay, then now here are some incomplete pictures of animals. Incomplete यानी कि जो पूरी नहीं हुई हैं, जो पूरी नहीं हुई हैं उनकी कुछ पिक्चर्स है। किन की हैं? एनिमल्स की हैं कुछ incomplete picture. Complete them and write their names below. उनके नीचे आपको उनके नेम्स लिखने हैं, यानी उनके नाम लिखने हैं। कब? आफ्टर कंप्लीटिंग, यानी आपको पूरा कंप्लीट करना पड़ेगा उन एनिमल्स को, क्योंकि वो क्या हैं, वो इनकम्प्लीट हैं, तो आपको उन्हें कंप्लीट करना है। और उसके बाद उनके नाम भी लिखने हैं नीचे कि वो कौन से एनिमल की तरह कंप्लीट करने के बाद दिख रहा है, कौन सा एनिमल की कौन से एनिमल की तरह कंप्लीट करने के बाद दिख रहा है। ठीक है, अब आपको मेरे साथ साथ यहाँ पे कंप्लीट करना है। अगर आप इसके एक लेग और यहाँ से एक टेल बना दोगे और एक लेग और बना दोगे तो ये किसकी तरह दिखने लगेगा? डॉग की तरह। किसकी तरह? डॉग की तरह। ठीक है, आप अच्छे से कंप्लीट करना। ओके, now ये किसके जैसी लग रही है? मुझे फिश की जैसी लग रही है। अगर मैं इसकी ये फिश यहाँ से कंप्लीट कर दूँ, उसकी टेल बना दूँ और यहाँ पे इसकी आईज बना दूँ तो ये कैसी लगने लगेगी? फिश की तरह लगने लगेगी। तो आपको भी ऐसे ही एक फिश अच्छी सी ड्रॉ करनी है, यानी कंप्लीट करनी है, और उसके बाद उनका नाम भी नीचे लिखना है। ये मेरे ख्याल से एक कॉकरोच जैसा लग रहा है, तो कॉकरोच के जैसे आपको इसके लेग्स कंप्लीट करने पड़ेंगे और उसके बाद जब ये कंप्लीट हो जाएगा तो आपको इसका नाम नीचे लिखना पड़ेगा। तो इस तरह से ये एक्टिविटी आपको करनी है, मेरे साथ साथ भी करें, और अगर आपको ड्रॉ अच्छे से करना है तो इसे एक नीट एंड क्लीन ड्रॉ करके और उसके बाद इनके नेम्स यहाँ नीचे लिखें। Okay, now find my name in the crossword and put a circle around it. आपको क्या करना है? फाइंड my name, मेरा नाम ढूंढो। वो क्या कह रहे हैं? फाइंड my name, मेरा नाम ढूंढो। कहाँ ढूंढना है? In the crossword. Crossword क्या होता है? तो आप अपनी बुक में देख सकते हो क्रॉसवर्ड होगा ऐसा बना हुआ, ऐसा बने हुए को कहते हैं क्रॉसवर्ड, जहाँ पे बहुत सारे अल्फाबेट्स होते हैं और हमको कुछ वर्ड्स, और इसमें तो आपको क्या ढूंढना है, नेम्स ढूंढने हैं। किनके नेम्स ढूंढने हैं? एनिमल्स के नेम्स ढूंढने हैं। किनके? एनिमल्स के। और क्या करना है, उन पे सर्कल करना है। ऐसे क्या करना है, सर्कल करना है। Okay, one example has been given. एक एग्जाम्पल यानी एक एग्जाम्पल की तरह आपको ये उनने बुक में ऑलरेडी करके रखा है पहले से ही। ये देखो क्या इनने सर्कल करा है, monkey, M O N K E Y, monkey. Monkey को इनने ऑलरेडी सर्कल कर रखा है। अब बाकी एनिमल्स इसमें हमें ढूंढने हैं, आप भी ढूंढना मेरे साथ साथ। Okay, now banana is what I love eating. ये फर्स्ट वाला उन्होंने ऑलरेडी करके रखा है, बट फिर भी हम एक बार रीड करेंगे। Banana is what I love eating, I spend my time jumping and leaping. क्या बोल रहा है वो एनिमल कि बनाना मुझे खाना बहुत पसंद है। बनाना यानी केला, केला खाना मुझे बहुत पसंद है और मैं अपना टाइम कैसे गुजारता हूँ, I spend my time jumping and leaping. मैं इधर उधर उछल कूद करके अपना टाइम गुजारता हूँ। तो ऐसा कौन सा एनिमल होता है? मंकी, जो ने ऑलरेडी एनसर्कल कर रखा है, यानी सर्कल कर रखा है। अब सिमिलरली हमें आगे के क्वेश्चंस पढ़ने हैं, एनिमल पहचानना है और यहाँ पे उसे ढूंढना है। ठीक है, चलो करते हैं। On the walls webs I weave. Walls यानी दीवारें, दीवारों पे मैं क्या करता हूँ, वेब्स आई वेव। वेब्स यानी क्या होता है, जाले। क्या होता है, जाले। तो मैं जाले बनाता हूँ कहाँ पे, दीवारों पे। वेयर इंसेक्ट्स, इंसेक्ट्स मैंने बताया था ना क्या होता है, कीड़े। स्टिक यानी चिपक जाते हैं, कीड़े क्या होते हैं, चिपक जाते हैं। एंड कैन नॉट लीव, वहां से जा नहीं पाते हैं। क्या ये एनिमल है जो क्या करता है, दीवारों पे जाले बनाता है और उसमें इंसेक्ट्स चिपक जाते हैं और निकल नहीं पाते हैं। तो ऐसा कौन सा एनिमल होता है, स्पाइडर। कौन सा एनिमल, स्पाइडर यानी मकड़ी। मकड़ी आपने घर में देखा होगा, जाले बना लेती है। अब आपको स्पाइडर इसमें ढूंढना है, तो ढूंढो कहाँ है स्पाइडर। देखो ये रहा स्पाइडर, ये रहा स्पाइडर, ये रहा स्पाइडर। स्पाइडर की क्या स्पेलिंग होती है, S P I D E R. तो हमने यहाँ स्पाइडर ढूंढ लिया। अब हम, आप भी मेरे साथ नेक्स्ट करना, साथ साथ करेंगे। Okay, I remain awake. Awake यानी मैं उठा रहता हूँ। इन दी होल नाइट, पूरी रात, नाइट यानी रात, मैं पूरी रात उठा रहता हूँ। And go to sleep in the broad daylight. मैं कब सोता हूँ, मैं दिन में सो जाता हूँ और रात भर उठा रहता हूँ। कौन सा एनिमल ऐसा होता है जो रात भर उठा रहता है और दिन भर सोता है? तो ऐसा एनिमल होता है आउल। कौन सा एनिमल होता है? आउल। अब आउल को हम इसमें ढूंढेंगे तो ये रहा हमारा owl, O W L, owl.
ठीक है। Croak croak croak, croak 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 is my sound. मैं साउंड यानी आवाज, मैं कैसी आवाज निकालता हूँ? Croak croak croak. In water और लैंड I am found. मैं कहाँ रहता हूँ? वाटर में भी रहता हूँ, लैंड में भी रहता हूँ, दोनों ही जगह मैं रहता हूँ। और मैं कैसी आवाज़ निकालता हूँ? क्रॉक क्रॉक क्रॉक। तो बताइए कौन सा है ये एनिमल? तो ये एनिमल है फ्रॉग। कौन सा एनिमल है ये? फ्रॉग। तो ये रहा हमारा frog, F R O G, frog. ठीक है, चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट करते हैं। I appear after rainfall. मैं कब आता हूँ? अपीयर यानी क्या होता है? आना। अपीयर यानी आना। तो मैं रेनफॉल यानी बारिश, रेनफॉल यानी बारिश। तो मैं कब आता हूँ? मैं बारिश के बाद आता हूँ। एंड हैव नो फीट, मेरे पास पैर नहीं होते। क्या नहीं होते? पैर नहीं होते। बारिश के बाद आता हूँ और पैर नहीं होते, तो क्या करना पड़ता है? पैर नहीं होते तो उसे क्रॉल करना पड़ता है। क्या करना पड़ता है? क्रॉल। तो ऐसा कौन सा एनिमल है जो बारिश के बाद आता है और क्रॉल करना पड़ता है? ऐसा एनिमल हमने दो तीन पढ़े थे, स्नेक, अर्थवॉर्म, स्नेल्स। तो इसमें अगर ढूंढे तो कौन सा मिल रहा है? हमें मिल रहा है snail, S N A I L, S N A I L, snail. तो स्नेल ऐसा एनिमल है जो बारिश के बाद भी आता है और उसके पास फीट्स नहीं होते, तो वो क्या करता है? वो रेंग रेंग के धीरे धीरे चलता है। Now sixth one is slow and steady. Slow and steady is my pace. मैं थोड़ा धीरे ही चलता हूँ। I always win when there is a race. मैं धीरे चलता हूँ पर मैं जब रेस होती है मैं हमेशा चलता जीत जाता हूँ। तो ऐसा कौन सा एनिमल है? हमने वो रैबिट एंड टर्टल की कहानी सुनी है कि नहीं सुनी है? तो बिल्कुल इसका जवाब है टॉर्टोइज। इसका जवाब है टॉर्टोइज। तो ये रहा हमारे पास tortoise, T O R T O I S, tortoise. अब आप सबने भी क्रॉसवर्ड में मेरे साथ साथ नेम्स ढूंढ ही लिए होंगे, ठीक है। तो ये एक्टिविटी भी यहाँ पे कंप्लीट होती है। Now what, अब आगे आपको करना है magic with fingers. Magic with fingers. अब आप अपनी फिंगर्स से मैजिक भी कर सकते हैं। तो ये एक फन वाली एक्टिविटी है जो आप लोगों को करनी है। किससे? अपनी फिंगर्स यानी अपनी उंगलियों से। अब ये पिक्चर आप देखो जो आपके बुक में दी गई होगी, यहाँ पे कुछ एनिमल्स बनाए हैं जो किसके थ्रू बनाए हैं? आपकी फिंगर्स की हेल्प से। जैसे ये बनाया है एक पैरेट, ये है पैरेट, ये पिकॉक, ये गॉट, ये dog and this is butterfly. तो ये सारे ही डायग्राम्स, ड्राइंग्स कैसे बनाई हैं? आपके फिंगर्स के थ्रू बनाई हैं। पहले पेंट में फिंगर को डिप करना है यानी डुबोना है। जब आपकी फिंगर्स पे पेंट लग जाएगा तो उसको आपको इस तरह से प्रेस कर देना है। कहाँ पे? आपके पेजेस पे। कैसे करना है? प्रेस कर देना, यानी उस पर लगा देना है। तो वो इस तरह के डायग्राम्स आप सुंदर सुंदर बहुत सारे बना सकते हो। ठीक है, तो आपको भी घर पे ये चीज़ ट्राई ज़रूर करनी है कि डिफरेंट डिफरेंट डायग्राम्स आप बना सको। करना क्या है आपको, जैसे ये पिक्चर आप देख रहे हो, can you distinguish the thumb prints from the finger prints. Thumb क्या होता है? This is the thumb, this is thumb. आपका जो अंगूठा है वो होता है thumb, and these four are fingers. ये क्या होती हैं? फिंगर्स होती हैं। ये थंब होता है, ये फिंगर्स होती है। तो आपको डिस्टिंग्विश करना है, यानी कि कौन सा थंब है, कौन सा फिंगर है। या आपको ये डायग्राम, ये पिक्चर देख के जो आपकी बुक में भी है उसे देखिए और आपको बताना पड़ेगा कि कौन सा थंब का प्रिंट है, यानी थंब प्रेस करके बनाया गया और कौन सा फिंगर प्रेस करके बनाया गया। In the same way using ink और water colours make pictures of animals. उसी तरह से आपको क्या बनाना है, खुद भी बहुत सारी पिक्चर्स बनानी है और फन करना है। किसके? आप वाटर कलर्स भी यूज़ कर सकते हो और इंक भी यूज़ कर सकते हो। अगर आपके पास घर में वाटर कलर्स है तो अपने वाटर कलर से डिफरेंट डिफरेंट कलर्स के भी आप एनिमल्स बना सकते हो और इंक से भी आप एनिमल्स बना सकते हो। बट पहले हमको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि कौन सी फिंगर्स हैं और कौन सी थंब है। तो देखो ये जो दिख रही है हमको, ये हमको छोटे छोटे दिख रहे हैं, तो ये क्या होंगी? फिंगर्स होंगी। और ये थोड़ा बड़ा है तो थंब हमारा बड़ा होता है ना, तो ये हमारा थंब प्रिंट होगा। कौन सा प्रिंट होगा? Thumb print. Okay, now इधर पे भी छोटे छोटे डॉट्स हैं पिकॉक में, तो ये क्या होंगी? हमारी फिंगरप्रिंट्स होंगी। यहाँ पे गोट में बहुत बड़े बड़े प्रिंट्स हैं, तो ये क्या है? थंब प्रिंट है। वहीं डॉग में भी ये फिंगरप्रिंट्स हैं क्योंकि ये छोटी छोटी हैं और ये थंब प्रिंट्स हैं। बटरफ्लाई में भी ये बड़े बड़े हैं तो ये थंब प्रिंट्स हैं, ये छोटी छोटी हैं तो ये फिंगरप्रिंट्स हैं और ये थंब से भी हो सकती हैं। तो अब आपको अपनी क्रिएटिविटी और अपना टैलेंट दिखाते हुए आपको भी बहुत सुंदर सुंदर एनिमल्स बनाने हैं। किसके? कलर, वाटर कलर से या फिर इंक की हेल्प से आपको ये सारे डायग्राम्स इनसे अलग हट के भी आप बना सकते हो। Make picture using your own imagination. Imagination का मतलब आप अपनी ओन टैलेंट से, अपने ओन ख्याल से आप क्या बना सकते हो, बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट एनिमल्स बना सकते हो। बट आपको do not copy the ones, ये वाले कॉपी नहीं करने, आपको अलग बनाने हैं। Okay, you can not use the pictures you have made to decorate your school and home. You can use the pictures. अब आप क्या कर सकते हो, इन्हीं पिक्चर्स को बना लो और फिर अपने रूम को डेकोरेट करो इन पिक्चर्स की हेल्प से। ओके, तो इस इंटरेस्टिंग एक्टिविटी के बाद एक और एक्टिविटी है जो आपके फन के लिए है। अब आपको क्या करना है, आपकी नोटबुक में, नोटबुक है ना आपके पास कॉपी, उसके अंदर एक पिक्चर ड्रॉ करनी है of an animal that you have seen. ऐसा एनिमल की पिक्चर ड्रॉ करनी है जो आपने कभी देखा हो। बहुत सारे एनिमल्स देखे होंगे जैसे डॉग, कैट, और अगर आप लॉयन, टाइगर, एलिफेंट भी देखे हैं जू में जाके तो आप उनके पिक्चर्स भी बना सकते हो। तो आप सुंदर सुंदर और अच्छी अच्छी पिक्चर्स बनाइए एनिमल्स की अपनी नोटबुक में। ओके, जो एनिमल बट आपने देखा हो बस उसी एनिमल की पिक्चर आपको बनानी है। ओके, नाउ एक और activity I, each group will take a white paper. Group means आपके दो चार फ्रेंड्स मिलके बैठो और एक वाइट पेपर ले लो, तीन चार फ्रेंड्स मिलके एक white paper low and one child यानी एक बच्चा, आप में से कोई एक will draw the face and neck of an animal. यहाँ पिक्चर में अगर हम देखें तो आपको क्या करना है, बस आपको एक फेस बनाना है एंड नेक, नेक यानी फेस यानी मुंह, नेक यानी गला। तो आपको क्या बनाना है, एक फेस बनाना है और एक नेक बनानी है कोई भी एनिमल्स की जो आपको पसंद हो। ठीक है, at the top of the paper, for an example ये हमारा एक बड़ा सा पेज है, इसके ऊपर इतनी जगह में, इतने टॉप में आपको क्या बनाना है, फेस बनाना है और नेक बनानी है। क्या बनानी है, नेक। किसकी, कोई भी एक एनिमल जो आपको पसंद हो, पर चार बच्चों में से किसी एक बच्चे को ही। ठीक है, फिर क्या करना है, then आपको सेकेंड चाइल्ड, फिर आप में से कोई और will draw the body of another animal. जो ऊपर ऊपर आपने नेक और फेस बनाया है उसको आपको नहीं बताना है पहले बच्चे को, दूसरे बच्चे को क्या करना है, उसी जो उसे पसंद है एनिमल उसकी बॉडी बनानी है। जैसे कि एग्जाम्पल फॉर अ पेज, ये आपका पेज है, यहाँ पे किसी बच्चे ने फेस और नेक बना लिया। अब इतने पेज में आपको अपने पसंद के एनिमल की बॉडी बनानी है, अपने पसंद के एनिमल की बॉडी बनानी है। ओके, then next में the third will draw the feet of yet another animal. अभी भी आपको डिफरेंट एनिमल की थर्ड बच्चे को क्या बनानी है, फीट यानी कि पैर। यहाँ पे इस जगह पे आपको फीट बनानी है, क्या बनानी है, फीट। तो पहले पे आप फेस और नेक बनाएंगे, पहले पे आप क्या बनाएंगे? फेस और नेक। उसके बाद आप बॉडी बनाएंगे, उसके बाद आप फीट बनाएंगे। क्या बनाएंगे? फीट। और इसी तरह से आपका एक पूरी डायग्राम बन जाएगा। देखो आपकी बुक में भी ये पेज में ये फीट बनती हुई दिख रही है। तो ऐसे ही आपको भी ड्रॉ करनी है, पर तीनों ही तरफ आपको अलग अलग एनिमल्स के फेस, अलग एनिमल की बॉडी और अलग एनिमल की फीट बनानी पड़ेगी। उसके बाद आपको क्या दिखेगा? Now unfold the paper. अब अगर आप अनफोल्ड करोगे, अनफोल्ड यानी देखो ये पूरे पेपर को अनफोल्ड किया तो फेस किसका बना हुआ है? एलिफेंट का। बॉडी किसकी बनी हुई है? डक की। और फीट किसकी बनी हुई है? एक कैमल की फीट बनी हुई है। तो ये देखो कितना डिफरेंट एनिमल्स, एनिमल बन गया है जो आप लोगों ने ड्रॉ किया और फन किया। तो does it look like a funny animal? तो ये क्या बहुत फनी नहीं दिख रहा है? Also look at the picture made by your friends. अब आपके फ्रेंड्स ने जो मिलकर पिक्चर बनाई है, अगर आप उसको देखोगे तो वो कुछ इस पिक्चर की तरह लगेगी। Okay, now one more activity for you. Okay, now here spend some time under a tree. Tree के नीचे आपको कुछ टाइम बिताना है। ट्री के नीचे आपको कुछ टाइम बिताना है। जैसे ये देखो एक पिक्चर में दिख रहा है, this is a girl sitting under a tree. एक बच्ची बैठी है ना ट्री के नीचे। सिमिलरली उसी तरह आपको भी एक ट्री के नीचे थोड़ा टाइम बिताना है। And observe the animals. Observe मतलब आपको एनिमल्स को देखना होगा, वहाँ पे जो पेड़ के आसपास होंगे या पेड़ पर होंगे या वहाँ उड़ रहे होंगे या आपके आसपास बैठे होंगे, तो उन एनिमल्स को ऑब्जर्व, ऑब्जर्व यानी देखना है। ओके, केयरफुली। नाउ देखने के बाद आप मुझे बताओगे name the animal which can be seen. आप ब्रांचेस पे, ब्रांचेस क्या होती हैं? ट्री की जैसे पिक्चर में दिख रही हैं, ये जो बनी हुई हैं, these are the branches, ये होती हैं ब्रांचेस। तो इन पे आपको कौन से एनिमल्स दिखे? तो आप जब बैठोगे तब भी आप देख सकोगे, और वैसे भी आपको पता होगा कि मंकी एक ऐसा एनिमल है जो इन ब्रांचेस पे हमको दिखता है। ब्रांचेस पे कौन सा एनिमल दिखता है? मंकी, क्योंकि वो उछल कूद करता रहता है ब्रांचेस के ऊपर ही। और काफ़ी सारी बर्ड्स भी हमको दिखती हैं यहाँ पर ब्रांचेस पे बैठी हुई, ब्रांचेस पे बैठी हुई काफ़ी सारी बर्ड्स भी आपने कई बार देखी होंगी ट्रीज पे। Okay, and on the leaves, अब लीव्स पे यानी पत्तियों पे कौन से एनिमल्स बैठे रहते हैं? तो बटरफ्लाई, बटरफ्लाई भी बैठ जाती है कभी-कभी लीव्स के ऊपर, बैठती है कि नहीं? तो बटरफ्लाई, And हमें लेडी बग, लेडी बग एक ऐसा एनिमल है जो हमें लीव्स पे बैठा हुआ काफी बार दिखता है, काफी बार दिखता है, बग भी कहते हैं उसको। Okay, on the trunk, trunk होता है पेड़ का ये वाला पार्ट, जैसे ये ट्री है तो this is the trunk, ये जो पार्ट होता है ये ट्रंक होता है ट्री का। तो ट्रंक पे आपको कौन सा एनिमल्स दिखते हैं? तो ट्रंक पे हमको स्नेक्स दिख सकते हैं जो ऐसे ऐसे ट्रंक्स के ऊपर चलते हुए क्या दिख सकते हैं? स्नेक्स दिख सकते हैं। और भी कोई एनिमल्स आप अपनी पसंद का जो आपने कभी ट्रंक पे देखा होगा आप उन्हें भी यहाँ पे लिख सकते हैं। Okay, and on the ground, अब पेड़ के आसपास ग्राउंड पे हमें कौन से एनिमल्स दिखते हैं? तो ग्राउंड पे हमको आसपास बहुत सारे एंट्स यानी कि चींटियां भी दिख सकती हैं और रैबिट। अगर आप कोई जू में या फिर किसी फॉरेस्ट में या जंगल में बैठे हो तो आपको बहुत सारे रैबिट्स भी यहाँ पे दिख सकते हैं ऑन the ground, और काफ़ी सारे और भी जैसे डॉग, कैट भी आप ग्राउंड पे देख सकते हो। अराउंड the tree, tree के आसपास भी काफ़ी एनिमल्स होते हैं, जैसे काऊ होती है, बफेलो होती है, गॉट होती है, तो ये सारे एनिमल्स भी आपको अराउंड the tree यानी ट्री के आसपास देखने को मिलेंगे। तो ये एक्टिविटीज आप मेरे साथ साथ करते रहिए और सारे ही एनिमल्स जो मैंने बताए हैं वो भी आप लिख सकते हैं और अपनी चॉइस से भी जो आपने कभी देखे हो वो एनिमल्स भी आप लिख सकते हो। Okay, now one more activity. Now arrange these animal in the order of the size, smallest being the first. Smallest यानी सबसे छोटा एनिमल आपको लिखना है फर्स्ट पे, और सबसे बड़ा यानी सबसे स्मॉल आएगा आपका फर्स्ट पे और सबसे बिग आएगा आपका 15 पे। सबसे स्मॉल आएगा आपका फर्स्ट पे एंड सबसे बिग आएगा 15 पे। तो इस पिक्चर में ऐसे ही बहुत सारे एनिमल्स आपने भी देखे होंगे। ये पिक्चर आपकी बुक में नहीं होगी शायद, बट आप अपनी इमेजिनेशन के थ्रू आपने जो जो एनिमल्स आज तक देखे हैं तो उसमें सबसे छोटा और सबसे बड़ा कौन से कौन से एनिमल्स आपने देखे हैं वो आप यहाँ पर लिख सकते हो, आप यहाँ पे लिख सकते हो। लाइक अगर सबसे बड़े में आप लिखना चाहो तो आप कौन सा लिखोगे? एलिफेंट भी लिख सकते हो, सबसे बड़ा एलिफेंट भी लिख सकते हो।
And giraffe, giraffe भी लिख सकते हो। फिर, फिर आप नीचे नीचे आते जाओगे तो आपको सबसे स्मॉलेस्ट सबसे पहले लिखना है, सॉरी सबसे स्मॉलेस्ट, तो जैसे एंट, एंट तो सबसे स्मॉल होती है, सबसे स्मॉल कौन सी होती है? एंट। और उससे बड़े जाए तो डॉग भी आ जाएगा, कैट भी आ जाएगी, और आपने अगर डियर देखा हो तो डियर भी आ सकता है। फिर धीरे धीरे और बड़े पे जाएंगे तो काउ भी आ सकती है, बफेलो भी आ सकती है, गॉट आ जाएगी यहाँ पे। तो आपको साइज के अकॉर्डिंग क्या करना है, साइज यानी कौन कितना छोटा है और कौन कितना बड़ा है, ये आपको यहाँ पे लाइन वाइज आपको एनिमल्स लिखने हैं। सबसे पहले सबसे स्मॉल एंड सबसे एंड में सबसे बिग एनिमल लिखना है। Okay, now in the jigsaw puzzle, jigsaw यानी कि एक जो पजल्स होते हैं, आपने भी कभी पजल्स खेले होंगे, उसमें क्या होता है, बहुत बहुत सारे कार्ड्स होते हैं जो कि गलत बॉक्स में बने होते हैं, पर आपको क्या करना पड़ता है, उन्हें अरेंज करना पड़ता है और एक सही पिक्चर बनानी पड़ती है, अरेंज करके सही पिक्चर बनानी पड़ती है। A picture is cut in such a way that one has to really think hard to fit the picture together. अब आपको क्या करना है, एक जिग्सॉ पजल में, एक जिग्सॉ पजल में आपको एक पिक्चर कट करनी है, एक पिक्चर कट करनी है ऐसे में कि आप अपने फ्रेंड को बोलो कि ये ठीक करो तो उसको बहुत मुश्किल जाए और बहुत हार्ड यानी हार्ड यानी मुश्किल जाए उस पिक्चर को फिट करने में। तो आपको ये अपने फ्रेंड के साथ ये एक्टिविटी आप परफॉर्म कर सकते हो, ठीक है। Now in this picture also, ये देखो आपकी बुक में भी होगी, ये पिकॉक वाली पिक्चर, ये कौन सा बर्ड है? पिकॉक है। और ये क्या है आपका जिग्सॉ पजल है। इस पजल में आपको क्या करना है, now make a jigsaw puzzle using a picture of any animal. आपको एक जिग्सॉ पजल बनाना है कोई भी एनिमल का, आपका फेवरेट जो भी एनिमल हो उसका एक पजल बनाना है। और paste the picture on the cardboard. एक पेपर लो, उस पर वो एनिमल बना के उसे कार्डबोर्ड में स्टिक कर दो यानी चिपका दो, पेस्ट कर दो। Now cut the cardboard along the edges of the picture. Edges यानी कॉर्नर्स जो होते हैं, जैसे ये अगर आपका पजल है तो ये कॉर्नर से आप उसको कार्डबोर्ड को पूरे पिक्चर को काट लो। Then cut this cardboard into unequal pieces. Unequal यानी जो इक्वल ही ना हो, कैसे भी आड़े टेढ़े आपको उनको कट करना है। Then give this pieces to your friends. अब आप उस सारे पीसेस अपने फ्रेंड को दो और बोलो कि ये एनिमल तुम्हें बनाना है, and ask them to put the pieces together and identify the animal. और फिर आपको उन फ्रेंड को बोलना है कि आप ये इस पजल से आप क्या बनाओ, एक एनिमल बनाओ और फिर मुझे बताओ कि ये कौन सा एनिमल है। तो ये वाली एक्टिविटी आपको किसके साथ करनी है, अपने फ्रेंड्स के साथ करनी है। पहले क्या करोगे, एक पेपर पे कोई एनिमल ड्रॉ करना है, वो एनिमल को कहाँ चिपकाना है, एक कार्डबोर्ड पे चिपकाना है। कार्डबोर्ड पे चिपकाने के बाद आपको वो, वो पूरा कॉर्नर से कट कर लेना है और फिर डिफरेंट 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 आड़े टेढ़े आपको वो कार्डबोर्ड को काट कर अपने फ्रेंड को देना है और उसे बोलना है कि इसे जोड़ो, पुट देम टुगेदर और एक एनिमल बनाओ और फिर मुझे बताओ कि वो कौन सा, आइडेंटिफाई मतलब पहचानो कि वो कौन सा एनिमल है। So this is all about the chapter. यहाँ पे हमारा पूरा चैप्टर हमने डिस्कस किया और बहुत सारी एक्टिविटीज़ की साथ में, और आपको भी बहुत मज़ा आया होगा। अब आप इस चैप्टर को अच्छे से खुद भी पढ़ लीजिएगा एक बार, और हमारा Magnet Brains fourth to twelfth free classes provide करता है। Thank you.